या लॉर्डोसिस आ जाता है जिसमें पेट आगे कमर आगे की ओर झुक जाना या स्पाइन का टेढ़ा हो या मेरे पास एक Cerebral Palsy का बच्चा है जो कि Cupping Therapy एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसमें आप
जी। जैसे कि नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आपका होस्ट और दोस्त अक्षय और स्वागत है the origin show knowledge starts here. सबसे पहले thank you, शुक्रिया, आपने हमें इतना सपोर्ट किया। हमारी जब लास्ट वीडियो थी physiotherapy को लेके, जिसमें हमने समझा कि बेसिक्स क्या है physiotherapy को लेके और कैसे अपने लाइफ में इसको डाल सकते हैं, कैसे अपने बॉडी को इन्हेंस कर सकते हैं physiotherapy के हेल्प के थ्रू, उसको समझा, उसको आपने इतना प्यार दिया। ये जो वीडियो है इसमें will talk deep about the physiotherapy, we will understand why physiotherapy is required. जब किसी को पैरालिसिस होता है बॉडी में, कैसे हम उसको ट्रीट करके अपनी बॉडी को अच्छा कर सकते हैं, ये सब इस वीडियो में विल डिस्कस। तो आपका सपोर्ट इस वीडियो में भी चाहिए होगा। Please share this video to all the people who want to understand why physiotherapy is important in our life. तब तक के लिए stay tune, will be right back after a short intro. तो डॉक्टर अमर जी, आपसे को-, एक और क्वेश्चन था कि सपोज करो मैं कोई एक बंदा है जिसने ट्वेल्थ पास किया है बायो से या किसी और सब्जेक्ट से, लाइक कॉमर्स से या मैथ से, वो एज अ physiotherapy बन सक, एज अ करियर ले सकते हैं जिसको इंटरेस्ट हो लेने के लिए?
जी जी हाँ बिल्कुल। जी जी बिल्कुल ले सकते हैं। इसका एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है गवर्नमेंट कॉलेज में।
जी।
गवर्नमेंट कॉलेज के थ्रू अगर हम देखें तो सी पी नेट जिसको हम बोलते हैं कंबाइंड पैरामेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, तो उसमें हम अप्लाई करके इसमें अपना करियर बना सकते हैं। और भी कई सारे प्राइवेट कॉलेज हैं, उसमें एडमिशन लेकर के हम अपना करियर को और और इसका कोर्स का ड्यूरेशन होता है फोर एंड हाफ ईयर से सिक्स मंथ का इसमें इंटर्नशिप होता है।
जी।
यही नहीं, उसके बाद आप इसमें मास्टर्स भी कर सकते हैं, उसमें पीएचडी भी कर सकते हैं, काफ़ी सारी रिसर्च में भी जा सकते हैं। और इसके अगर हम अगर हम इसमें देखें कि इसमें प्लेसमेंट्स और जो प्लेसमेंट्स की जगह है, आप इसमें आप कह लीजिए कि रिक्वायरमेंट्स की अगर बात करें तो हम काफ़ी ऐसे काफ़ी सारे सेक्टर्स हैं जिसमें आप एज अ physiotherapist अपॉइंट हो सकते हैं, उसमें अपना कैरियर बना सकते हैं।
अच्छा।
जैसे कि आप देख लीजिए स्पोर्ट physiotherapy और ये हॉस्पिटल्स में आप जा सकते हैं, कॉरपोरेट सेक्टर्स में जा सकते हैं, एज एन इंडियन नेशनल में आप अपॉइंट हो सकते हैं। तो कई सारे ऐसे सेक्टर्स हैं।
एयरफोर्स में भी?
जी हाँ बिल्कुल। और जिम में भी अपना कैरियर बना सकते हैं और अपना अगर प्राइवेट और या अपना पर्सनल देखें तो अपना क्लिनिक या अपना कोई इंस्टीट्यूट चला सकते हैं।
जी, तो इस सिंपल लैंग्वेज में physiotherapy का हर सेगमेंट में डिफेंस से लेके गवर्नमेंट जॉब से लेके प्राइवेट जॉब में भी है। आप अलग से क्लिनिक भी खोल सकते हैं
सब में आपका इसकी रिक्वायरमेंट है और आप अपने लिए
जी, और और स्पोर्ट्स में जा सकते हैं, स्पोर्ट्स में लाइक हॉकी, स्विमिंग, किसी में, किसी में भी जा सकते हैं एज अ करियर। और
ऑफ स्पोर्ट्स जिसमें आपको physiotherapy में आप करियर बना सकते
जी, तो वैसे भी लो जब, जब भी हम किसी, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, बहुत से डॉक्टर्स जो ऑर्थोपेडिक में है, they also think that physiotherapy is not that much, but मैं दर्शकों को बोलना चाहता हूँ physiotherapy भी उतना इंपॉर्टेंट है जितना आपका ऑर्थोपेडिक डॉक्टर भी इंपॉर्टेंट है। Orthopaedic doctor will help you to do the, do the surgery, उसके बाद जो रिकवरी होगी वो physiotherapy करेगा। किसी भी हॉस्पिटल में आप जाएंगे, physiotherapy हमेशा आपकी रिकवरी करेगा बाद में।
हैं। जी जी हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि physiotherapy सर्जरी से पहले भी है और सर्जरी के बाद भी है। आ, सर्जरी जी हाँ, physiotherapy का जो रोल है वो आपको सर्जरी से प्रिवेंट भी करेगा और फर्दर अगर आपको कोई सर्जिकल, जहाँ पे सर्जरी ज़्यादा ज़रूरी वो होनी है और कोई इंजरी ऐसी हो गई या फ्रैक्चर हो गया जिसमें सर्जरी होनी ही होनी है, तो उसमें सर्जरी के बाद हम physiotherapy करके उस चीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं और कोई इंजरी फर्दर ना हो आगे, उसके लिए भी हम पहले से physiotherapy treatment ले सकते
अच्छा, अच्छा, अच्छा। जी, जी, जी। जी। जी, वैसे प्रेग्नेंट वुमेन्स को भी physiotherapy चाहिए होती है?
हैं। जी हाँ, बिल्कुल, प्रेग्नेंट वुमेंस के लिए काफ़ी ज़रूरी है physiotherapy. उससे हमारी ये होता है कि मैच्योर डिलीवरी और नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और जो प्रेगनेंसी के दौरान जो प्रॉब्लम्स आती हैं जैसे लाइक लोअर बैक पेन या पोस्ट डिलीवरी के बाद जो पोस्चर्स हमारा बिगड़ जाता है उसमें
जी। टॉर्चर मीन्स आप थोड़ा सा टॉर्चर होता क्या है, थोड़ा बता सकते हो ऑडियंस को?
पोस्चर ये होता है कि जैसे आपका बॉडी का जो बिल्डअप है, जैसे कि हमारा स्पाइन का जो एक पोस्चर होता है करेक्ट वे होता है, और अगर उसमें अगर स्पाइन ज़रूरत से ज़्यादा अपने मोशन में बढ़ जाती है या लॉर्डोसिस आ जाता है जिसमें पेट आगे कमर आगे की ओर झुक जाना या स्पाइन का टेढ़ा हो जाना, तो ये आपका एक बॉडी को अलाइनमेंट, एक अगर अच्छे अलाइनमेंट में है तो वो एक गुड पोस्चर है और अगर एक बैड अलाइनमेंट है तो एक just because of bad bad posture.
जी। जी। जी।
ये तो मोस्टली देखा जाता है कि प्रेग्नेंट वुमेन में जब वो बेबी आगे कैरी करने के दौरान उनका जो वेट, जो ग्रेविटी का जो पॉइंट है या अट्रैक्शन है वो उनका चेंज हो जाता है।
जी।
आफ्टर सिक्स मंथ उनका जो ग्रेविटी बॉडी पे लगने वाला होता है, सेट मास ऑफ ग्रेविटी, तो वो चेंज हो जाता है, तो उसकी वजह से स्पाइन में काफ़ी चेंजेस आ जाते हैं।
जी।
तो आफ्टर डिलीवरी उसके बाद स्पाइन को इम्प्रूव करके हम उनको लोअर बैक पेन से बचा सकते हैं और जो मसल, जो एब्डोमिनल मसल्स में जो स्ट्रेच आया हुआ होता है उसको इम्प्रूव कर सकते
जी। जी, तो एक सिंपल कॉज लास्ट क्वेश्चन था आपसे, physiotherapy हम किसको दे सकते हैं, मिनिमम एज क्या है, ब-, मतलब बच्चे को दे सकते हैं, बड़े को दे सकते हैं, और कोई ऐसा कोई एग्जाम्पल जिसको, जिस, ऐसा कोई केस जिस पे अभी काम कर रहे हो?
रिसेंटली?
जी नहीं नहीं सर, देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, इसका कोई एज लिमिट नहीं है। आप न्यू बॉर्न बेबी को भी physiotherapy देते हैं और उसमें भी कई माल फंक्शंस जैसे होते हैं तो उसमें भी हम इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करते हैं।
अच्छा,
तो इसका कोई एज लिमिट नहीं है।
कैसे? मतलब, मतलब ऐसा क्या होता है न्यू बॉर्न बेबी को, ऐसा कैसे, ऐसे कौन से केसेस आए हुए हैं अब तक इंडिया में?
जैसे न्यू बॉर्न जिस जैसे न्यू बॉर्न बेबी में बहुत से बहुत से बच्चों में ऐसा सीपी की प्रॉब्लम होती है, Cerebral Palsy.
सीपी क्या होता है सर?
Cerebral palsy मस्तिष्क का लकवा।
अच्छा, हाँ, अच्छा।
जी जी हाँ, Cerebral Palsy हो गई या ऑटिस्टिक बच्चे हो गए, और जैसे कि क्लब फुट हो गया, जैसे बच्चों का पैर, बच्चों के क्लब फुट एज लाइक जैसे बच्चों में पैदा होने के बाद पैर उनके टेढ़े हो जाए,
क्लब फुट क्या होता है? अच्छा, ओके, ओके, अच्छा,
जो कि माँ के पेट में बच्चों का पैर टेढ़ा हो जाता है, लेकिन डिलीवरी के बाद जब पता चलता है कि बच्चे का पैर टेढ़ा है तो उसमें हम physiotherapy स्टार्ट करते हैं ताकि बच्चा एक बच्चे की बोन एक एज से पहले मैच्योर होने से पहले ही हम उसको वापस से रीशेप में कर सकें।
अच्छा।
इसलिए इसकी कोई एज लिमिट नहीं होती है। हम जीरियाट्रिक पेशेंट्स में भी यही सारी चीज़ें करते हैं कि सेवेंटी एज या एटी एज में कि उसकी जॉइंट्स को इम्प्रूव कर सकें, उसकी उनकी जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव कर सकें और उस उनमें बैलेंस इम्प्रूव कर सकें। जैसे कि ओल्ड एज पेशेंट में बैलेंस की प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगती है, ट्रिमर्स आने लग जाते हैं, तो उन चीज़ों में physiotherapy का बहुत अहम रोल होता है कि हम इस एज में भी पेशेंट को इस, इस इतना इस स्टेबल बना देते हैं कि वो अपने जो डेली लिविंग एक्टिविटीज़ हैं वो कर सके, एज लाइक अ ब्रशिंग और वॉशरूम जाना या एम्बुलेशन, वॉकिंग होना या अपने सारे काम करना, तो ये ईजिली वो वर्क कर सके।
जी।
तो इस एज में भी हम
जी, तो डॉक्टर अमर जी, अभी, अभी आप किसी कोई एक्टिव लाइफ केस पे काम कर रहे हैं, बच्चे और एडल्ट दोनों को लेकर के अपने क्लिनिक पे?
जी जी हाँ, मेरे पास अभी भी
थोड़ा उस पर थोड़ा एलाबोरेशन कर सकते हैं, थोड़ा प्रकाश डाल सकते हैं, क्या है चीज़, क्या हुआ था?
जी जी हाँ, अभी मेरे पास जैसे कि ये, आ, मेरे पास एक Cerebral Palsy का बच्चा है जो कि एक्चुअली दो बच्चे हैं। तो
Cerebral Palsy मतलब आप थोड़ा डिटेल में बता सकते हैं?
जी जी हाँ, Cerebral Palsy मस्तिष्क लकवा है जिसमें बच्चे को जन्म के जन्म के बाद ये देखा जाता है कि बच्चा अगर जन्म के समय नहीं रोया है या उसमें कोई ब्रेन फंक्शंस डिसफंक्शंस हैं या बॉडी में वो नॉर्मल बच्चे की कंपैरिजन में देखा जाए तो वो बच्चा जन्म के बाद एबनॉर्मल सा दिखाई देता है, जैसे गर्दन को ना होल्ड कर पाना, अपने वो रिफ्लेक्स ना देना, नॉर्मल रिफ्लेक्सेस नहीं होते हैं बच्चे में, और जैसे जैसे बच्चे की उम्र बढ़ती जाती है उनके डिसऑर्डर्स दिखने लगते हैं।
जी। जी। जी।
बच्चे का स्पीच ना होना, बोलना नहीं होना, और बच्चे का गर्दन ना रोक पाना, ड्रूलिंग आना, बच्चे का कंटिन्यूअसली सलाइवा निकलना, लार गिरना,
अच्छा।
वॉकिंग प्रॉब्लम आती है बच्चों में, क्रॉलिंग प्रॉब्लम्स आ जाती है बच्चों में। कई बच्चों ऐसे सीपी के बच्चों में क्रॉलिंग्स प्रॉब्लम मोस्टली आते हैं। जैसे नॉर्मल बच्चा इस एज में आकर के क्रॉलिंग करना स्टार्ट कर देता है, लेकिन सीपी प्रॉब्लम सीवी पेशेंट में बच्चा क्रॉलिंग नहीं कर पाता है।
जी।
तो इन चीज़ों ये ये जो डिसऑर्डर्स हैं ये एज वाइज दिखने चलते हैं। तो इन चीज़ों पे वर्क करके मैं अभी मेरे साथ पेशेंट है तो उसमें काफ़ी अच्छी इम्प्रूवमेंट दिखी है।
अच्छा।
मैं आपको वीडियो भी काफ़ी शेयर करूँगा उनका। तो उस बच्चे में ऑल फोर लिम्स जितने भी चारों हाथ पैर हैं उनको उसमें फंक्शन में नहीं है उसके, लेकिन भी वो अपने हाथ को उठा सकता है, कोई भी चीज़ को पिक कर सकता है, अपने पैरों पे वेट कैरी कर सकता है।
वो
अभी उस पर उसका ट्रीटमेंट अंडर प्रोसेस में है, तो धीरे धीरे हम उसकी वॉकिंग पे भी काम कर रहे हैं ताकि वो बच्चा चलने पे लग जाए।
तो मेंटल मेंटल पैरालिसिस में कोई बच्चा पागल नहीं होता है, बस उसके मसल्स काम करना बंद कर देते
और नहीं, नहीं, इसको पागलपन नहीं कह सकते हैं, इसको हम कह सकते हैं क्योंकि ओवरऑल बॉडी के डिसफंक्शंस होते हैं।
अच्छा, मसल मसल कनेक्शन कम होता है, मतलब कहने का मतलब ये सिंपल लैंग्वेज।
अच्छा, जो ब्रेन के फंक्शंस जो होते हैं वो ब्रेन सिग्नल नहीं दे पाती है, मसल्स वो डेवलप नहीं होते हैं, तो वो न्यूरॉन्स डिले हो जाते हैं किसी मसल को फंक्शन कराने के लिए। तो इस चीज़ में हम ये इम्प्रूव करते हैं कि ब्रेन को भी ट्रेन साथ साथ ट्रेन करते हैं और मसल्स को भी साथ साथ ट्रेन करते हैं कि बच्चा उन चीज़ों को लर्निंग प्रोसेस में ला सके, उन चीज़ों को सीख सके, अपने मूवमेंट्स को सीख सके, अपने फंक्शंस को सीख सके। तो इस तरह से हम बच्चों को ट्रेन करते हैं।
तो जी, तो ऐसी आप आपके पास बड़े बड़े मैं जो बुजुर्ग लोग उनका भी केसेस आता होगा आपके पास, जो चल रहा हो कोई केस ऐसा?
जी जी हाँ, ओल्ड एज पेशेंट में काफ़ी टीकेआर के बाद, जैसे घुटने बदलवाने के बाद भी पेशेंट हमारे पास आते हैं और उसमें आप जैसे कि टीकेआर जैसे टोटल नी रिप्लेसमेंट जिसको हम बोलते हैं कि घुटना बदलवा देना, तो उसके बाद हम घुटना बदलवाने के बाद भी हमें चाहिए होता है कि पेशेंट वॉक करे, अपने सारे काम खुद से कर ले।
जी।
तो उस चीज़ में हम कवर करते हैं कि उसके मसल्स पे फंक्शन इम्प्रूव करते हैं, मसल्स की स्ट्रेंथनिंग को इम्प्रूव करते हैं, जॉइंट फंक्शन को, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करते हैं ताकि पेशेंट आगे अपने काम को अच्छे से कर सके और वॉक कर सके और मूवमेंट्स अच्छे और रह सके।
जी।
और काफ़ी सारी जो जीरियाट्रिक पेशेंट में जो आती हैं जनरल बॉडी वीकनेस की एज के साथ साथ जैसे कि बॉडी वीकनेस आने लग जाती है, जॉइंट्स में का वीकनेस लगने लगती है और कपकपाहट सी लगने लगती है, बैलेंस ख़राब होना बुढ़ा बुजुर्गों का, तो ये सब physiotherapy के थ्रू इम्प्रूव होते हैं और इन पे हम फंक्शन करके उनको उस एज में भी इतना कैपेबल और स्टेबल बनाने की कोशिश करते हैं कि वो अपना काम बिना किसी ऑब्स्ट्रक्शंस के कर सकें।
जी, तो डॉक्टर अमर जी, मैं एक, एक और क्वेश्चन था आपसे कि ये आजकल चला है फैंसी चीज़ है, जैसे लाइक Cupping Therapy. आजकल लोग देखते हैं यूट्यूब पे देखते थे Cupping Therapy क्या है, आज के बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर हैं जो बॉडी बिल्डर कहते हैं भाई Cupping Therapy कराओ, ये करो वो करो। होता है क्या मतलब उसका क्या वो क्या हर कोई चाहता है, हर कोई, हर किसी को करना चाहिए, वो है क्या, उसके बारे में थोड़ा और कैसे करना चाहिए वो सब।
नहीं नहीं, हाँ, एक्चुअली इसको सभी के लिए नहीं है, इसके अंडर लिए इसके अंडर में भी काफ़ी सारी गाइडलाइंस और प्रोटोकॉल्स हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस हैं।
थोड़ा सा उस पर प्रकाश डाल सकते हैं, थोड़ा सा।
जी हाँ, बिल्कुल। Cupping Therapy एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसमें आपके जो ब्लड को डिटॉक्सीफाई करता है। अगर आपका ये अगर आपका सीडेंटरी लाइफस्टाइल है या आपको अननेसेसरी काफ़ी सारी बैक में पेन आ रहे हैं या आपको एक्नेस की प्रॉब्लम है, तो उनमें ये काम अच्छे से करता है क्योंकि काफ़ी बॉडी में क्या होता है कि हमारी विसरल लेयर पे स्किन की जो टॉप मोस्ट लेयर होती है वहाँ पे हमारा जो ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो स्टोर हो जाता है, वो एक तरह से एक क्लॉट के फॉर्म में रुकने लग जाता है, जो कि वो कम्प्लीटली वेस्ट होता है, वो वेस्ट ब्लड होता है और डीऑक्सीजनेटेड होता है, और वो डीऑक्सीजनेटेड के बाद धीरे धीरे वो हमारे शरीर में टॉक्सिन्स पैदा करने लग जाता है।
जी। जी। जी।
तो इसलिए ज़रूरी होता है कि प्रॉपर टाइम पे डायग्नोस करके उनको वो ट्रीटमेंट देना जिनमें ये प्रॉब्लम्स आ रही।
जी।
अगर आपका बॉडी फ्लेक्सिबल है, आपको कोई ब्लड डिसऑर्डर्स नहीं है, बैक पेन नहीं है, तो आपको कोई नीड नहीं है Cupping Therapy लेने की। या
मतलब हर कोई नहीं, हर, हर किसी को लेना नहीं चाहिए, एडवाइस नहीं है, जिसको, जिसको जरूरत है वही ले।
नहीं नहीं, सबको नहीं लेनी चाहिए। ये उनके लिए है जो सीडेंटरी लाइफस्टाइल जी रहे हैं या जिनमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा जी, सेडेंटरी लाइफस्टाइल यानी कि सेडेंटरी लाइफस्टाइल यानी ये मतलब कि आपकी एक्टिविटीज़ सारे दिन भर में कम होना, दिन भर में ज़्यादा देर लेटे रहना, बैठे रहना और वॉक कम होना, आपकी वॉक कम करना, तो ये सारी चीज़ें होती हैं कि अगर आपकी एक्टिविटीज़ बहुत नॉर्मल पर्सन के अकॉर्डिंग कम है
सेडेंटरी लाइफस्टाइल मतलब क्या होता है? सेडेंटरी लाइफस्टाइल मतलब क्या होता है सर? सेडेंटरी लाइफस्टाइल। जी।
कि जितना आपको चलना चाहिए या जितना आपको वॉक करनी चाहिए, अगर वो आपकी नहीं हो रही है, आपका काम सिर्फ घर में रहना है और थोड़ा सा काम करना, फिर आप बेड पे आ जाना, सोफे पे बैठे रहना, तो ये होती है एक सीडेंटरी लाइफस्टाइल, जिसको हम बोलते हैं एक तरह से लेजीनेस, अगर आप कहें तो लेजीनेस, तो लेजी लिविंग स्टाइल इसको बोल सकते हैं हम।
अच्छा।
तो अगर ये प्रॉब्लम और लेजीनेस में क्या होता है कि ये ब्लड, ये बैक पेन्स आने शुरू हो जाते हैं, तो इन सब टाइम इन चीज़ों के लिए हमें ज़रूरी होता है कि Cupping Therapy एक टाइम पे देना।
जी, तो वैसे आप
डायग्नोसिस होती है और उसके उससे पहले काफ़ी सारे चेकअप्स होते हैं कि आपको कोई फर्दर कोई पहले से कोई ब्लड डिसऑर्डर तो नहीं है या आप ब्लड शुगर के पेशेंट तो नहीं है।
हाँ जी, हाँ जी। जी, ये ड्राई कपिंग के लिए होता है और वेट कपिंग के लिए होता है सर?
दो टाइप की होती है, ड्राई कपिंग भी होती है, वेट कपिंग होती है। ड्राई कपिंग के थ्रू हम मसल के फेशिया को रिलीज करते
अच्छा, फेशिया क्या होता है सर?
फेशिया होता है कि जो हमारी मसल्स के ऊपर जो हमारी स्किन की जो सबसे पहली लेयर होती है वो होती है जो कभी किसी टाइम पे एक या वर्कआउट के टाइम पे या काफ़ी देर लेटे रहने के टाइम पे वो काफ़ी टाइट हो जाती है और काफ़ी थिक हो जाती है, जिसकी वजह से हम काफ़ी काफ़ी बाउंडेशंस महसूस करते हैं अपने बॉडी में।
जी। अच्छा। जी।
काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा हमें टाइटनेस सी लगती है, स्टिफनेस सी लगती है। तो वो चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए हमें ये फेशिया को रिलीज़ करना पड़ता है और फेशिया को रिलीज़ करने के लिए एक ड्राई कपिंग एक तरह का एक थेरेपेटिक ट्रीटमेंट है जिसके थ्रू हम फेशिया को रिलीज़ करके और मसल्स को फ्री कर देते हैं, ताकि हमारा सर्कुलेशन भी अच्छा रहे और मसल्स के फंक्शन भी इम्प्रूव हो रहें और मसल फाइबर्स के फंक्शंस भी इम्प्रूव हो जाएं।
अच्छा, कुछ लोगों को उम्मीद होता है कि जो वेट कपिंग कराते हैं, जो ड्राई है, तो उनके उनके पीछे वो निशान बन जाता है, लाल लाल सा, गोल गोल सा।
नहीं नहीं सर, ऐसे
मैं डाल दूंगा फोटो यहाँ पे, वो निशान के हट जाता है बाद में।
जी जी हाँ बिल्कुल। ये निशान जो होता है आपका ज़्यादा से ज़्यादा थ्री डेज़, उसके उससे ज़्यादा नहीं जाता है और थ्री डेज़ में आपके ये दाग जो हैं वो कम्प्लीटली वैनिश्ड हो जाते हैं।
अच्छा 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 डॉक्टर साहब, एक, एक आपसे क्वेश्चन था, अगर किसी को कोई कंसल्ट करना, ऑनलाइन कंसल्टिंग होती है? सपोज कोई बंदा किसी और सिटी में बैठा हो, इसको कंसल्ट करना, ऑनलाइन कंसल्टिंग होती है और कैसे होती है और कैसे आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं?
जी जी हाँ, ये मेरा जो कांटेक्ट नंबर है व्हाट्सएप के वो भी है और उस पर मेरा
वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वो मेंशन कर दूंगा मैं।
सर अच्छा, तो उसमें आप ऑनलाइन पर तो उसमें आप जो है ना कि मॉर्निंग में दस से लेकर के दो बजे तक मुझे किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं और इवनिंग में पाँच से नौ के बीच में किसी भी वक्त कॉल करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं।
तो लेकिन लेकिन
और या ऑनलाइन कंसल्टेंसी के लिए आपको जो चीज़ भी अपने बॉडी से रिलेटेड या बैक पेन या किसी भी तरह के, की अगर जॉइंट प्रॉब्लम्स हैं या बहुत समय से अगर आपको काफ़ी दर्द है जो नहीं जा रहा है, उसके बारे में अगर आपको कोई जानकारी चाहिए हो या कि कोई बॉडी में किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, उसके थ्रू मेरे थ्रू आप कांटेक्ट के थ्रू आप मुझसे आप राय ले सकते हैं एंड I am sure कि मैं आपकी पूरी मदद करूँगा उस चीज़ में।
जी डॉक्टर साहब भी अगर सपोज वो मैंने अगर किसी बंदे ने आपसे ऑनलाइन कंसल्टिंग शुरू किया तो उससे कैसे समझेगा, कैसे क्या हो सकता है? मतलब वो लोग कहते हैं कि भैया ऑनलाइन कंसल्ट आज के ज़माने में अभी अभी physiotherapy छोड़िए, आप किसी भी डॉक्टर के पास ऑनलाइन कंसल्टिंग करते हैं, लोगों को वो, वो क्या कहते हैं, कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस नहीं मिलते, और कहते हैं वो कुछ कंफर्ट जोन नहीं मिलता। तो अगर हम अगर हम लोग कोई ऑनलाइन कंसल्टिंग करेंगे तो कैसे आप इसको एक्सप्लेन करेंगे, कैसे वो समझ सकता है, ताकि गाँव तक लोग भी बात कर
देखिए सबसे ज़रूरी देखिए ऑनलाइन कंसल्टेंसी में सबसे ज़रूरी होता है कि पेशेंट की आप पेशेंट का जो आपका जो आपका कनेक्शन है वो पेशेंट अपने आप को कंफर्टेबल तभी फील कर पाएगा जब वो अपनी प्रॉब्लम्स को आपसे पूरी तरह से शेयर कर पाएगा, और शेयर तभी करेगा जब आप उसकी पूरी प्रॉब्लम्स को प्रॉपरली सुनते हैं।
जी।
तो सबसे ज़रूरी चीज़ वो होती है कि मरीज़ को सुनना, मरीज़ की प्रॉब्लम्स को सुनना।
जी। जी।
और काफ़ी सारे डॉक्टर्स को मैंने देखा है कि वो मरीज़ों को सुनते हैं, जो कि गलत है।
अच्छा।
कि कि हाँ, अब जैसे अगर आप क्लिनिक पे आते हैं तो हम एक अपना एक आइडिया या अपना एक अनुमान लगाते हैं कि हाँ इसको ये ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, क्योंकि वो चीज़ हमें वहाँ पे दिख रही है कि पेशेंट का बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है, पेशेंट दर्द में आ रहा है, फेशियल एक्सप्रेशन दिख रहा है।
जी।
तो लेकिन ऑनलाइन कंसल्टेंसी में हम हमें पूरा बॉडी पोस्चर नहीं दिखता है, तो उस टाइम हमें भरोसा करना होता है कि पेशेंट की पूरी कंप्लीट प्रॉब्लम्स को हमें प्रॉपरली सुनना, फिर उसके अकॉर्डिंग हमें उससे रिलेटेड उससे सवाल पूछना कि क्या ये आपको ऐसी ऐसी भी प्रॉब्लम्स, ऐसी ऐसी दिक्कतें आती हैं, तो ये ज़्यादा ज़रूरी होता है। और उसके थ्रू हमें उनको ट्रीटमेंट गाइड करना, प्रोटोकॉल्स बताना, प्रिवेंशन बताना, तो ये ज़्यादा पेशेंट के लिए मुझे लगता है कि ये ज़्यादा कंफर्टेबल चीज़ है कि पेशेंट आपके लिए किस जिस चीज़ के लिए आया है आप उसको वो चीज़ अगर आप प्रॉपरली दे रहे हैं तो पेशेंट ज़्यादा कंफर्टेबल फील।
जी, तो अगर किसी को सपोज कोई जिम वाला बंदा, कोई बंदा डेली जो जिम जाता है, उसको कोई कंसल्टेंट है, वो भी आपसे कंसल्टिंग ले सकता है जिम में?
जी जी हाँ, जिम का भी मैं, अगर कोई जिम जाता है या कोई स्पोर्ट पर्सन है वो भी मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। किसी भी तरह की क्वेरी हो या किसी भी तरह की मसल पे फंक्शन इम्प्रूव करने हो या कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हो आपकी किसी गोल को अचीव करने में फिजिकली, तो उससे रिलेटेड आप मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे राय ले सकते हैं और मैं आपकी पूरी मदद करूँगा इस चीज़ में और पूरी तरह से एक अच्छा गाइड करूँगा कि आपको कोई फर्दर इंजरीज ना हो और आप वो गोल को अच्छी तरह से अचीव कर सकें।
जी जी। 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 जी, तो आ, ये थे हमारे ये थे हमारे guest doctor Amardeep Singh from Recovery Physiotherapy Clinic. और ऐसे और भी क्वेश्चंस आपके आपके पास हो तो आप प्लीज़ मुझे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। प्लस डॉक्टर साहब का डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर दूंगा, आप you feel free to contact them. और कुछ भी क्वेश्चंस आप मुझसे पूछ सकते हैं, इसका आंसर मैं अगले जब भी सेशन होगा, जब भी डॉक्टर साहब फ्री होंगे, कि डॉक्टर साहब आजकल बिजी रहते हैं कि उनके ज़्यादा वो क्या पेशेंट्स आ रहे हैं, उस चक्कर में उनके पास टाइम नहीं था, बड़ी मुश्किल से टाइम निकाला। थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने टाइम दिया। एंड uh, कुछ भी ऐसी कुछ भी ऐसी मिथ होगी physiotherapy को लेके, doctor is there to available to answer all your questions.
अगर आपको physiotherapy से रिलेटेड या आपके बॉडी फंक्शन से भी रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम्स आती हैं तो you can contact me and I am sure I will help you.
तो मैं आपकी सारी मिथ्स को इम्प्रूव कर पाऊँगा। अगर आप सबसे ज़रूरी चीज़ होता है कि आपकी बॉडी के बारे में डिस्कस करना, जो कि अगर आप कंफर्टेबली अगर आप डिस्कस करते हैं, और सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि अपने बॉडी डिसफंक्शंस को छुपाइए नहीं, अपनी बीमारियों को दबाइए नहीं, अपने जो बॉडी में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको छुपाना नहीं चाहिए, क्योंकि आप ही अकेले हैं जिसको आप फेस कर सकते हैं उसको।
जी। जी।
तो उसको सफ़र करने की ज़रूरत नहीं है, आपको उसको सर्वाइव करना है।
जी।
तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप कंसल्टेंसी करिए अपने दिमाग से। और सबसे ज़रूरी एक अहम बात मैं बताना चाहूँगा आपके चैनल के थ्रू कि कोई भी ट्रीटमेंट गूगल के थ्रू या यूट्यूब के थ्रू ना अप्लाई करें अपने बॉडी पे।
जी। हाँ, इस पे पूछना भूल ही गया, आजकल लोग कुछ ज़्यादा ही यूट्यूब पर देख के ज़्यादा लोग डॉक्टर बन जाते हैं, सो उनसे उसमें क्या कहना चाहते हैं?
आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास काफ़ी सारे पेशेंट आए जिन्होंने यूट्यूब के थ्रू अपने ऊपर कायरोप्रैक्टिस ट्राई करने की कोशिश की और उनको इंजरीज का सामना, पेन का सामना करना पड़ा, जो कि बहुत गलत है।
जी। जी।
तो कोई भी, मैं दवाइयों के भी मामले में बताऊंगा कि कोई भी दवा आप गूगल के माध्यम से मत लें। आपके लिए, आपकी बॉडी के लिए, आपके लिए, आपकी बॉडी के लिए एक प्रोफेशन बैठा है, तो ज़रूरी ये है कि उस प्रोफेशन के कंसल्टेंसी के दौरान पे अंडर में ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करिए।
जी।
कोई भी चीज़ ऐसे अपनी बॉडी पे अलाउ मत करिए। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी बॉडी को फिट रखना, और ज़रा सा भी अगर कुछ प्रॉब्लम या अनट्रेंड चीज़ें अगर आप लेते हैं तो उससे आपकी बॉडी को थोड़े से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता
जी जी। तो वैसे आपसे क्वेश्चन बोले, ये कायरोप्रैक्टर क्या है? सॉरी लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहा, आपके इतने क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो ये कायरोप्रैक्टिस क्या होती है? और आजकल मैंने देखा है यहाँ पे सिटीज़ में, मैं बैंगलोर में भी हूँ, अदर सिटीज़ में देखा वहाँ पे ज़्यादातर लोग जो है physiotherapy का जो ब्रांड बना के रखे वो ज़्यादा ही पैसा लूट रहे हैं। वैसे उतना नहीं है। वैसे आप क्या कह सकते हैं, ताकि मैं इसलिए पूछा था ताकि जो, जो गरीब इंसान है जिसके पास थोड़ा कम पैसा है वो भी इस, इस ट्रीटमेंट का फ़ायदा उठा सके।
है। जी।
तो आप उस, उसके उस पर क्या प्रकाश डालेंगे और कायरोप्रैक्टिस क्या है, कायरो, कायरोप्रैक्टिस क्या है एक्चुअली में?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा हूँ कि कायरोप्रैक्टिस एक अपने आप में ऑस्टियोपैथ ट्रीटमेंट है। जैसे कि आपका कपिंग हो गया, वेट कपिंग हो गया, इसी तरह से एक कायरोप्रैक्टिस है जिसके अपने टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, अपनी उसके प्रोटोकॉल्स हैं, उसके अपने असेसमेंट हैं, तो वो वहीं पे ही यूज़ कर सकते हैं, ना कि सबके लिए है, सभी के लिए नहीं है।
जी। जी। जी।
मैं ना मैं सबको अलाउ करता हूँ कि वो कायरोप्रैक्टिस के पास जाए या कायरोप्रैक्टर के पास जाए। तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब कभी स्पाइन में मिसअलाइनमेंट हो जाता है या छोटे छोटी जगहों पे जैसे कि फैसेट जॉइंट्स का अपनी जगह से थोड़ा सा मिसप्लेस्ड हो जाना, तो उसमें आप
फैसेट जॉइंट मतलब हड्डी के बीच में, राइट? फैसेट जॉइंट मतलब हड्डी के बीच में।
जी हाँ, स्पाइन के थ्रू हम थोड़ा सा अगर मिसप्लेस्ड हो जाता है तो उसमें हम कायरोप्रैक्टिस दे करके उस स्पाइन को
अच्छा। जी।
मोबिलाइज कर देते हैं, जिसको हम कायरोप्रैक्टिस कहते हैं।
जी।
तो ये चीज़ सभी के लिए नहीं होती, ये डिपेंड करता है कंडीशंस पे और स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी पे डिपेंड करता है, स्पाइन की स्ट्रेंथनिंग पे डिपेंड करता है।
जी।
तो ये ज़्यादा ज़रूरी होता है एक कायरोप्रैक्टर को समझने के लिए। लेकिन जैसा कि आजकल आप देख रहे हैं कि सभी पेशेंट यूज़ कर रहे हैं उसको, तो वो एक आपके लिए कॉमन ट्रीटमेंट नहीं है।
जी, जी।
जहाँ आपकी मसल वीक होगी वहाँ आपका मसल पे ही काम होगा, जहाँ आपकी स्पाइन प्रॉब्लम करेगी वहाँ पे आपके स्पाइन पे ही काम होगा, तभी वो इम्प्रूव हो पाएगा। और कायरोप्रैक्टिस जो चीज़ है वो सिर्फ आपकी स्पाइन पे की जा सकती है और बोन्स पे किया जा सकता है। मसल फंक्शन को इम्प्रूव करने के लिए chiropractic is not good idea.
एक Thank you, आपने इतना सपोर्ट किया हमारे चैनल को ग्रो करने के लिए, एंड आई होप आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आई है तो प्लीज़ और लोगों को शेयर कीजिए, उन-, वो भी अपना लाइफ में नॉलेज को इन्हेंस कर सके और इस चीज़ को यूज़ कर सके। The origin show is a show जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री के एक्सपर्टीज आएंगे, will discuss on different different topic which will help you to grow in terms of knowledge. ऐसे हम लोग वीडियो और लाते रहेंगे। और, और हाँ, अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो physiotherapy को लेके, I have kept the number doctor Amardeep Singh का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में, आप उनके थ्रू उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए stay tune and please keep giving your support and love. Will be right back with more interesting video shortly on SpiritualRealityAround.